ये आकाश्वानी राइपुर है। प्रादेशी के समचार भुलेटिन के साथ मैं शशी का अंत यादाओ। और अब पेशा आज के मुख्य समचार। राजे मंत्री मंडल ने शास की अधिकारी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन लियोजना का लाब देने का निया न लिया है। प्रदेश में जुवा रोकने के लिए बनाया जाएगा कानून, अब समचार विस्तार से। राजे सरकार ने शास की अधिकारी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना का लाब देने का नियना लिया है। यह नियना आज मुख्यमंत्री भूपेश पगेल के अध्धक्षता में हुई राज्यमंत्री मंडल की बैठक में लिया गया। इसके तहट शास की सेवकों को 1 अप्रेल 2022 से ही 36 गड़ सामान्य भविश निदी का सदर सिमाना जाएगा। और 1 नॉंबर 2004 या उसके बाद नियुक्त तिथी से 31 मार्च 2022 तक NPS खाते में जमा करमचारी अंशिदान और उस पर अरजित लाभांश निमो के तहद्दे होगा। या विकल्प अंतिम और परिवर्तनी होगा। के समन्द में 36 गड़ जुआ प्रतिशेद वीदेह के प्रारूप का भी अनमोदन किया। आज हुई बैठक में मंत्री मंडल ने स्कूल भावनों की मरमत के लिए विशेस योजन्या शुरू करने का निया लिया है। इस योजन्या के तहट कुल 780 करोड रुपे खर्च किया जाएंगे। बैठक में राजी में मिलेट उत्पादन और उसके उप्योग को बढ़ावा देने के समन्द में भी चर्चा की गई। इसके लिए क्रिशी, पंचैत, एवं ग्रामन विकास, इसकूल शिक्षा, खाद्य, महिला और बाल विकास विभाद तथा स्वास्त और परिवाल कर लिया विभाद वारा संयुक तुरूप से पहल की जाएगी। बैठक में, राजी के सभी जिले में राजी यूजना की राशनकारधारियों को फोटिफाइड चावल वितरण करने का नीनलिया गया है। इसमें एपील कारधारियों को शामिल नहीं किया है। इसी तरह राश्ट्री खाद सुरक्षादिनियम के तर जारी राशनकारणो सम्मधित न्याईक जाज की रिकोर्ट भी प्रस्तुत की गई। इसके अलावा मंत्री मनले मुख्य मंत्री व्रिक्ष संपता योजना को आगामी वित्ती वर्ष से लागू करने की स्विक्रती भी प्रदाम की है। की राज्यों और केंद्र शास्थ प्रदेशों से कहा गया है कि वे सम्मंधित अधिकार्यों को इस अधिनियम के बारे में जागरूपता कारेकर्म आजूज़ित करने का दिश ने, ताकि लोगों को इस बारे में जादा से ज्यादा जञानकारी हो। प्रधान मंत्री नरेंद मोदी की मा हीरा बिन का आज अहमदाबाद के एक अस्पताल में निदान हो गया है। वे सव वर्ष की थी। हीरा बिन का अंतिम संसकार आज सुबह गांधी नगर के मुक्तिगाम में किया गया। प्रधान मंत्री नरेंद मोदी और परिवार के ने सदस्यों ने उनका अंतिम संस्कार किया। प्रधान मंत्री ने भावु को संदेश में कहा कि एक शांदार शतापदी अब भगवान के चरणों में लीन हो गई है। 36 गड़ की राजिपाल अनुसुईयावी के मुख्यमंत्री भूपेश बगेल, विधाल सभाध्यवची डॉक्टर चरण दास महंत, भाजपा के प्रदेश अध्यवची अरूर साव, पुर मुख्यमंत्री डॉक्टर रमसी और नेता परतिपक्ष नारायन चंदेल सहित विफ दसवी और बारहवी कक्षा की परिक्षा है, 15 फरवेश से शुरू होगी, दसवी कक्षा की परिक्षा है, 21 मार्च और बारहवी की परिक्षा है, 5 अप्रेल तक चलेंगी, परिक्षा सुबह 10 बज से शुरू होगी, बोड़ परिक्षाओं की विस्तरत सूची, CBSC की आधिक प्रक्षित तरीके से फायदा उठाने के बारे में जागरूक करने के लिए शुरू किये गए इस्टे सेफ ओनलाइन कैम्पेंड पर केंदरित होगा। इसके तहत युनिसेप के सोशल बिहाइवियर विशेसग अभिशेक से ली गई भेटवारत प्रसारित की जाएगी। इसका प्रसारण आकाश्वाणी के इंदर रायपूर से कल 31 दिसंबर को सुबह साड़े दस बई से किया जाएगा। इसे 36 गड़ से आकाश्वाणी के सभी के अंदर रेले करेंगे। प्रादेशिक समचार आप आकाश्वाणी की रायपूर से सुन रहे हैं। तो अब रेडियो के साथ ही आपकी मोबाइल के जरिये भी हम पहुँच रहे हैं। आप तक 36 गड़ की हर खबर के लिए सुनते रहे हैं। आकाश्वाणी समचार आप आगे बरते हैं बाकी के समचारों की ओर। विद्धुत मंतराले के अधीन के इंद्री सारजनिक शेत्र के उद्यम आर एसी लिमिटेड ने दिव्यांग जनों को साहाता और साहा कुपकरणों के वितरन के लिए आज रायपूर में दोड़ शिविर आजोजित किये। पहला शिविर माना कैंप में आजोजित किया गया इस औसर पर आर एसी के धर्ष और प्रबंध निदेशक विवेक कुमार दिवांगन आर एसी के निदेशक अजय चाउधरी के साथ ही रायपूर कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे तथा अन्य वरिश अ प्रदेश की धनबल के कारण जीत हुई है लेकिन प्रदेश की जनता अब कांग्रेस की वादा खिलाफी को समझ चुकी है इसे पहले कल रात बिलासपुर में पत्रकारों से चर्चा करते हुए डॉक्टर सर्वेश्वर ने आरक्षन विधय को लेकर पूछे गए एक सवाल के जवाब में कहा कि इस विधय को लेकर उठ रहे समवयधानिक और कानूनी मसलों पर राजिपाल द्वारा विधी विशे सग्यों से निरंतर लाय ली जा रही है उन्होंने कहा कि यह समवयधानिक जरुद भी है और इसका तातकालिक महतो भी है इस बीच यूआ कांग्रेस और NSY ने आरक्षन को लेकर पोश्ट का आड़ाभ्यान शुरू किया है यूआ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आकाश शर्म और NSY के प्रदेश अध्यक्ष नीरज पांडे ने कहा है कि आरक्षित वरके लोगों की आवाज को राजभण तक सीधे पहुचाने के लिए इस अभ्यान के शुरूआत की गई है वहीं 36 गड़ प्रदेश कांग्रेस कमेटी OBC विभागद्वारा आज आरक्षन विध्यक को लंबित रखे जाने की विरोध में राज की विन इस्थानों में धर्ना प्रदेशन किया गया सारंगण विलाईगण जिले में टिमर लगा गउं के पास बीती देर रात पानी से भरी खदान में कार के गिंदे से सरपंच सहित चार लोंग की मौत हो गई वहीं सरपंच की बेटी ने किसी तरह तैर कर अपनी जान बचाए बिली जानकारी के नुसार कार में सवार होकर एक ही परिवार के पाँच लोग ओडिशा से टीमर लगा गाउं आ रहे थे इसी दोरान टीमर लगा गाउं से पहले कार को रिवर्स करने के दोरान उनकी गाड़ी पानी से भरी खदान में जागी जी इस हाथ से में सभी लोग डूब गए जिन में से चार लोग की मौके पर ही मौत हो गई घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और गोता खोरों की मदद से बचाव अभियान चलाया सरपंच सहित चार लोग के शोव बरामत कर लिए गया है कार को भी बाहर निकाल लिया गया है मुक्यमात्री भूपेश बगल ने सड़क दुर घटना में चार लोग की मृत्ति पर गहरा दुख प्रकट करते वे कहा है कि इस घटना में मृत्त प्रती सदस से चार चार लाक रुपए की मौजाराशी मृत्कों के परिजनों को दी जाएगी उन्होंने घायल बालिका को बेहतर इलाइज की सुईदा अप्लप्त कर लेकिन देश जिल अप्रशासन के अधिकारियों को दिये है 36 गड़ के धमतरी जिल के ग्राम खरेंगा निवासी मनीश द्रू लद्दाख सीमा पर ज्यूटे के दौरांश शहीद हो गए है मुख्यमंतरी भूपेश बगेल ने उनकी शहादत पर उन्हें नमन करते हुए शोक संतप्त परिजनों के प्रती अपनी समवेदना व्यक्त की है शिब अगहिल ने कहा है कि 36 गड़ के इस जाबाज सपूत ने भारत की सीमा की रक्षा करते हुए अपने प्राणों का बलिदान कर दिया उनकी वीरता 36 गड़ के लोगों को हमेशा गौरवान वित करती रहेगी अब कुशाने खबर संख्षेप में परिक्षा पर चर्चा में भाग लेने के प्रविष्टियां जमा करने की आज अंतिम्तिती है कक्षा नौमी से बारवी तक के स्कूली छात्र, शिक्षक और अभिभावक समधित वेव साइट पर अपनी प्रविष्टियां जमा कर सकते है इनका चैन एक ओनलाइन रचनात्मक लेखन प्रतियोगिता के माध्धम से किया जाएगा 36 गण राजजी ओपनी स्कूल दारा अयोजित मुख्य और और सर परिक्षा वर्ष 2023 में शामिल होने के लिए आविदन करने की कल अंतिम्तिती है उसके बाद एक से पंद्रह जनवरी तक पांच सो रुपए विलम बशुल के साथ आविदन भरे जा सकेंगे स्वतन्तिता संग्राम सेनानी और अविभाजी तमद्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रवी शंकर शुकल की पूर्णेतिती की पूरुप संध्या पर मुख्यमंत्री भूपेश बगहल ने उन्हें नमन किया है बिलाशपुर के चकरभाठा में आगामी दो और तीम जन्वरी को सिंधी समुदाय के पवित्र चालीसा महोत्सों का आज़ून किया जाएगा इसमें शाविल होने वाले यात्रियों की सुईधाओं को धेखते हुए रेलवे प्रशासन ने चकरभाठा इस्टेशन में दो मिनट के लिए दस एक्स्प्रेस गाडियों का आई स्था ठारायों देने का निड़िया है जिला रोजगार कारेला रायपूर के पुराना पुलिस मुख्याला परिसर में आगामी पाँच जन्वरी को 165 पदों पर भरती के लिए प्लैस्मेंट कैम का आज़ून किया जाएगा बिजली की दर्मे बृद्धी का विरोध करते हुए आज जन्ता कांगरे 36 पर के कारेकरताओं ने कबीर धाम जिले के सभी विकास खन मुख्यालों में धर्मा प्रदर्शन कर मुख्यमंत्री के नाम जिला प्रशासन को ग्या पंसों पा इंद्रा गांधी राष्टी मुक्त विशुद्याला इग्नु में जन्वरी 2023 सत्र के लिए आनलाइन पंजियन शुरू हो गया है पंजियन कराने की अंदिम्ति थी 31 जन्वरी है भारती जन्ता पार्टी की रैपूर शहर जिला इकाई ने ब्रश्टा चार और अनिमतता सहित विभिन बुद्दो को लेकर कल रैपूर नगर निगम का घिराव किया कबीर धाम सिले की सिटी कोत्वाली पुलिश ने नौकरी लगाने के नाम पर करीब 15 लाक रुपे की ठगी के आरोप में एक वक्ती को गिरफ़तार किया है बिलासपुर जिले की रतनपूर पुलिश ने चिटफंड कमपनी के एक डायरेक्टर को गिरफ़तार किया है कुर्बा जिले के कुश्मुंडा थाराक शेत्र में कोईले से भरी मालगाडी में एक बुजुरुग का शौमिला है और बिजापुर जिले के टी पॉइंट से दो किलुमेटर दूर एक शेर देखा गया है शेर की तस्वीर CRPF के CCTV कैमरे में कैद हुई है अंतिने मुखे समाचार एक बार फिर राजमंत्री मनले शास की अधिकारी करमचारें को पुरानी पेंशन योजना का लाब देने का निन लिया है प्रदेश में जुआ रोकने के लिए बनाय जाएगा कानून 36 गड़ जुआ प्रतिशेधे विध्या के प्रावरुप का कैबनेट की बैठक में किया गयान मोदन CBSी ने दस्तुवी और बारही बोड की परिक्षा की समय सानी जारी की 15 फरवरी से शुरू होंगी परिक्षा है और सारंगड बिलाई गड़ जिले में पानी से भरी खदान में एक कार गिरने से सरपंच सहित चार लों की मौत इसी के साथ प्रादेशिक समचार बुलेट इन समाप्त हुआ नमस्कार भी समाप्त है